अम्रित काल का ये पहला बजेट विक्सीट भारत के विराट संकल को पूरा करने के लिए एक मजबूत नीव का निर्मान करेगा ये बजेट वन्चितों को वरियता देता है ये बजेट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाओं गरीब किसान मद्दिमवर सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं वित्नमंत्री निर्मराजी और उनकी टीम को इस अइतियासिक बजेट के लिए बढ़ाई देता है साथियों परंपराधत रूप से अपने हाथ से औजारों और टूल्स से कड़ी महनत कर कुछ न कुछ सुरुजन करने वाले करोडों विश्वकर्मा इस देश के निर्माता है लोहार, सुनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारिगार, मिस्ति, अंगिनित लोगों की बहुत बढ़ी लंबी लिष्ट है इन सभी विश्वकर्माओं की महनत और सुजन को देश इस बजेट में पहली बाद अनेक पोथसाहन योजना लेकर के आया है ऐसे लोगों के लिए ट्रेनिंग, टेक्नलोजी, क्रेडिट और मार्केट सपोर्ट की व्यवस्ता की गई है पीएम विश्वकर्मा काउशल सम्मान यानि पीएम विकास करोडों विश्वकर्माओं के जीवन में बहुत बड़ा बढलाव लाएगा साथियों, शहरी महलाओं से लेकर गाउं में रहने वाईली महलाएं हो कारवार, रोजगार में व्यवस्त महलाएं हो या गरकाम में व्यवस्त महलाएं हो उनके जीवन को आसान बनाने के लिए बीते वर्षों में सरकार ने अनेक विद कदम उठाए है जल जीवन मिशन हो, जुला योजना हो, पीएम आवाद योजना हो ऐसे अनेक कदम इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा उसके साथ साथ महलाएं सेलफ हेल गुरूप एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र आज भारत में बहुत बड़ी जगा अपने हाफ एकवार कर चुका है उनको अगर थोड़ा सा बल मिल जाए तो मिरेकल कर सकते हैं और इसलिए विमेन सेलफ हेल गुरूप उनके सरवांगन की विकास के लिए नई पहल इस बजेट में एक नया आयाम जोड़ेगी महलाओं के लिए एक विशेस बचत योजना भी शुरू की जा रही है और जन्दों ने काउन के बाद कि विशेस बचत योजना सामान ने परिवार की गुरुणी माताओं बेनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है ये बज़े सहकारिता को ग्रामीन अर्थिववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर दे दुनिया की सबसे बड़ी अन भंडारन योजना बनाई है स्टोरेज कैपेसिटी बज़ेट में नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी ऐलाम हुआ है इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा किसानों और शुपालतों और मचारों अपने उत्पाद की बहतर कीमत मिलेगी साथियो अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहरा ना है इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल एग्रिकल्चर इंट्रास सेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आए है आज दुनिया इंटरनेशनल मिलेट येर मना रही है भारत में मिलेट के अनेक प्रकार है अनेक नाम है आज जब मिलेट गर गर में पहुंच रहा है पूरी दुनिया में पप्लर हो रहा है तो उसका सरबादिक लाव भारत के छोटे किसानों के नसीब में है और इसलिए आवशक है कि नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए इसकी एक नई पहचान विशेश पहचान आवशक है इसलिए अब इस सुपरफूर को स्री अन्न स्री अन्न की नई पहचान दी गई है उसके प्रोत्सान के लिए भी अनेक भी दियोजनाएं बनाए गई है स्री अन्नकोद दी गई प्राफ्रिक्ता से देश के छोटे किसानों हमारे आदिवाजी भाईवें जो किसानी कर रहे हैं उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वासियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा साथियों ये बजेट सस्टेनेबल फीचर के लिए ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनोमी, ग्रीन एनरजी, ग्रीन इंफ्रास्रेक्टर और ग्रीन जोब्स को एक अभूत पुर्व विस्तार देगा बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू एकोनोमी पर बहाद अधिक बल दिया है एश्पिरेशनल भारत, आज, रोड, रेल, मेट्रो, पॉर्ड, वोटरवेज, हर खेतर में आधूनिक इंफ्रास्रेक्टर चाहता है नेक्स जनरेशन इंफ्रास्रेक्टर चाहिए दो हजार की चौदा की तुलना में इंफ्रास्रेक्टर में निवेश पर चार सो पर्षन से जादा के वृद्धी के गई है इस बार इंफ्रास्रेक्टर पर दस लाग करोड रुपिय का अभूत्परव इन्वेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गति देगा ये निवेश युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर प्रदा करेगा एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए अवसर प्रद्द कराएगा इस बजेट में इस अब बिजनेस के साथ साथ हमारे उद्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढ़ाया गया है MSM के लिए दो लाग करोर रुप्य के अतिरित रण की गारंटी की व्यवस्था की गई है अब प्रिजन्टिव टेस्क की लीमिट बढ़ने से MSM को ग्रोग करने में मदद मिलेगी बड़ी कमपनियां द्वारा MSM को समय पर पेमेंट मिले इसके लिए नई व्यवस्था बनाई लिए हैं साथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्यमवर्ग विकास हो या व्यवस्था हो साहस हो या संकल पलेने का सामर्त हो जीवन के हर क्षेत्र में आज भारत का मद्यमवर्ग एक प्रभुग धारा बना हुआ है संब्रूत और विक्सित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमवर्ग एक बहुत बड़ी ताकत है जैसे भारत की युवा शक्ति ये भारत का विशे सामर्त है वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमवर्ग भी एक बहुत बड़ी शक्ति है मद्यमवर्ग को सजक्त बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अनेकों निर्णे लिए और Ease of Living को सुनिचच किया है हमने Tax Rate को कम किया है साथ ही Process को Simplified, Transparent और Fast किया है हमेशा मद्यमवर्ग के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमवर्ग कोट Tax में बड़ी राहत दी है इस सर्वस परची और विक्सित भारत के निर्मार को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बात निर्मला जी और उनकी पुरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और देश वासियों को भी बहुत बधाई के साथ-साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े 2047 में समरुद्ध भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्द भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बहुत-बहुत धन्यवाद आईए